तो जैसे कि आप लोगों ने हमारे पिछले एपिसोड में देखा था, जिनशियो का भाई जिन चेंगहान लूफेन से अपनी बहन का बदला लेने के लिए आया था, जहाँ पे वो लूफेन पे अटैक करता है, लेकिन लूफेन को बचाने के लिए वहाँ पे जैन भाई आता है और बहुत ही इजीली चेंगहान को हरा देता है और इसी के साथ वो उसके समन किए गए क्रॉलर को मार देता है, जहाँ पर ये देखते हुए चेंगहान अपनी बहन से क्या रहा होता है, सिस्टर चलो यहाँ से चलते हैं। इसी के साथ वो वहाँ से जाते हुए लूफेन से क्या रहा होता है, लूफेन रिप्रेजेंटेटिव है तो इसलिए कॉम्पिटिशन से पहले कुछ भी करना ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा, तो इसलिए नेशनल ट्रायल तक मैं तुम्हारा वेट करूंगा और हाँ प्रे करना क्योंकि ताइकोई किंगडम में कोई भी तुम्हारा सपोर्ट नहीं करेगा। ये कहते हुए वो वहां से चले जाता है, जो कि देखते लूफेन झेंगहाई से क्या रहा होता है, ये जिन चेंगहान सच में लोगों को ऐसी फीलिंग देता है जो कि अनप्लीजेंट और अम्यूजिंग दोनों ही है। ये पर्सन ये एक बार मर चुका था लेकिन फिर भी वो इतनी आसानी से बोल पा रहा है। तो उसकी बातें सुनते हुए झेंगहाई क्या रहा होता है, क्या ताइकोई किंगडम के लोग ऐसे ही होते हैं, मरने के बाद भी वो बहुत ही ज्यादा बुरी तरीके से बिहेव करते हैं। खैर चलो अंदर चलते हैं, मैंने सभी को बाहर ना आने के लिए कहा था तो वो शायद हमारे बारे में चिंता कर रहे होंगे। इसी के साथ वो उसे देखता है और उससे क्या रहा होता है, और हाँ वैसे तुमने जो चीजें खरीदी थी वो कहाँ पे है, तुमने तुम्हारी आंटी को बहुत टाइम तक इंतजार करवाया है। तो उसकी बातें सुनते हुए लूफेन थोड़ा सा परेशान होता है, जहाँ पर वो मनी मन क्या रहा होता है, अरे नहीं वो सारा सामान तो समन किए गए मॉन्स्टर्स के जरिए बर्बाद हो गए हैं। और इसी के साथ हम देखते हैं कि इस रात बहुत ही अच्छी पार्टी चल रही होती है, जहाँ पे सभी लोग पी रहे होते हैं, जहाँ पे जियाओनान झेंगे को पकड़ते हुए कह रही होती है, ओल्ड मैन क्या तुम ठीक हो, पीते रहो चिंता मत करो। यहाँ पर हम देखते हैं कि आंटी हान लूफेन को गले लगाते हुए रोते हुए कह रही होती है, तुम्हें सेफ रहना होगा और हाँ अपना ध्यान रखना। तो उसकी बातें सुनते हुए लूफेन उससे क्या रहा होता है, हाँ मैं अपना ध्यान रख लूंगा, मेरे बारे में चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, वैसे भी रोना बंद करो, मैं एक ही महीने के अंदर वापस आ जाऊंगा। और इसी के साथ वो मनी मन कह रहा होता है, और मैं जानता हूँ कि मुझे यहाँ से जाना ही होगा क्योंकि अटैक का टारगेट होने के नाते मैं अपनी वजह से किसी को भी हर्ट नहीं करना चाहता हूँ। इसी के कुछ समय बाद हम देखते हैं कि झेंगहाई और लूफेन दोनों ही उसी बीच पर बैठते हुए नॉर्थ की तरफ जा रहे होते हैं, जहाँ पर लूफेन मनी मन कह रहा होता है नेशनल ट्रायल के लिए अभी भी एक मंथ बचा हुआ है। इसी के साथ एक्सट्रीम नॉर्थ के सीक्रेट्स मेरे सामने आने का इंतजार कर रहे हैं। इसी के साथ हमें अगले दोपहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे वो लोग अभी भी आगे बढ़ रहे होते हैं, जहाँ पे झेंगहाई कहता है बस थोड़ा सा और रुको, यहाँ पे बहुत ही ज्यादा ठंड है। तो उसकी बात सुनते हुए लूफेन मनी मन कह रहा होता है यह अनएक्सप्लोर्ड एरिया ये लेवल 60 से ऊपर है। इसी के साथ डिवाइन ट्रेजर का मैप भी यहीं पर ही है। तभी अचानक से वो अपने सामने कुछ देखता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है रुको सीनियर तू, तो आखिर ये चीज क्या है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो दोनों the unexplored area of the extreme north की तरफ जाते हैं, जहाँ पे एक बड़ा सा मून होता है जो कि एकदम लाल होता है। ये देखते लूफेन कह रहा होता है ये तो एक ब्लड मून की तरह है। तो उसे देखते हुए झेंगाई उससे कह रहा होता है यही तो वो रीजन है जिस वजह से मैं तुम्हें यहाँ पर लेके आया हूँ। इसी के साथ वो दोनों एक्सट्रीम नॉर्थ के मिलिट्री कैंप पर जाते हैं, जहाँ पे उतरते हुए झेंगाई उससे कह रहा होता है मेरे कमांड के तहत दी इलाइट ग्रिफिथ स्क्वाड यहाँ पर मौजूद है। इसी के साथ ये माउंटेन कॉम्बैट के लिए स्किल्स को पोजेस करते हैं। और जहाँ तक एक्सट्रीम नॉर्थ का एक्सप्लोरेशन टास्क की बात है तो अभी के लिए हमारे पास लगभग 114 एक्सप्लोरेशन रूट्स है। इसी के साथ वो एक मैप दिखाता है जहाँ पे वो क्या रहा होता है और हम जो चीज खोज रहे हैं वो तुम पहले ही देख चुके हो। उस चीज को देखते लूफिन कह रहा होता है क्या ये वही ब्लड मून है? तो झेंगहाई कह रहा होता है हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, हम अभी भी इसके करीब नहीं पहुंच सके हैं और ये भी नहीं जानते कि सच में है क्या। हमने हमेशा इसे वो नाम दिया है, लेकिन अब जबकि तुम एक यंग मैन हमारे साथ जुड़ चुका है तो हमारा जो एक्सप्लोरेशन टास्क है ये और भी तेजी से काम करेगा। ये कहते हुए वो जोरों से हंसने लगता है। दूसरी तरफ लूफेन उस मैप को देखते हुए मनी मन कह रहा होता है तो यही सीनियर तियू का इरादा है, लेकिन ये मेरे इरादे से पूरी तरीके से मेल खाता है। यहाँ पर मैं डिवाइन ट्वीजर का नक्शा पा सकता हूँ और इसी के साथ लेवल 60 के एनवायरनमेंट का ट्रेनिंग कर सकता हूँ। इसी के साथ वो अपने हाथों को आगे बढ़ाता है और कहता है ये दो रास्ते डिवाइन ट्रेजर के मैप के बहुत ही ज्यादा क्लोज है, तो मैं डायरेक्टली the exploration road को ज्वाइन कर सकता हूँ। अभी वो झेंगहाई उससे कह रहा होता है तुम सचमुच काफी ज्यादा एक्साइटेड हो बच्चे, तुमने जो ये रूट 78 दिखाया है इस पर बहुत सारी चौकियां है, लेकिन ये फियर्स बीस्ट से भरी हुई है और अगर तुम लेवल 32 के बच्चे किसी भी परेशानी में पड़ गए तो तुम्हारा जो प्रिंसिपल है वो मेरी जान ले लेगा। तो लूफेन उससे कह रहा होता है सीनियर तियो मैं यहाँ पे सिर्फ पीछे छुड़ाने के लिए नहीं आया हूँ बल्कि खुद को बेहतर बनाने के लिए आया हूँ, और अगर मैं सिर्फ सेफ रूट को अपनाऊँ तो यहाँ पर रहने का कोई भी मतलब नहीं है। तो उसकी बात सुनते हुए झंगाई हंसने लगता है और कह रहा होता है तुम छोटे बच्चे, जब मैं नौसिखिया था तो मैं भी तुम्हारी तरह ही था, हमेशा खतरनाक जगहों पर भागता रहता था। ये कहते हैं वो अपने एक वेपन को समन करते हैं, जहाँ पे वो उस वेपन को उसे देखते हुए कह रहे होते हैं इसे रख लो। तो ये देखते लूफिन बहुत ही ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पर वो उसे देखते हुए मनी मन कह रहा होता है ये तो एक लेजेंडरी क्वालिटी का ऑफ हैंड बो है। मैं एक ही समय में इंक ड्रैगन स्किल स्वॉर्ड और दी अंडरवर्ल्ड सरपेंट की बो को यूज कर सकता हूँ, और ये न सिर्फ एट्रीब्यूट्स को ऐड करता है बल्कि ये लेवल रेस्ट्रिक्शन को भी एलिमिनेट करता है। सीनियर तूने पक्का इसमें 800 मिलियन से भी ज्यादा ड्रैगन कॉइन्स को खर्च किया होगा। ये चीज सच में कमाल की है। इसी के साथ वो ये देखते हुए कह रहा होता है सीनियर तू ये बो, तो सीनियर तू, खैर गाइस आज से मैंने सीनियर तू ही बोलूंगा, तो सीनियर तू उससे कह रहा होता है अरे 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 इतना दिखावा मत करो और बस इसे ले लो। अगर तुम रूट 78 पर जा रहे हो तो प्रिपरेशन ये सबसे पहले आती है और तुम्हें अपनी सेफ्टी के बारे में पहले सोचना चाहिए। ये देखते हुए लूफन बहुत ही ज्यादा खुश होता है और कह रहा होता है thank you senior त्यू, इस बो के साथ आप एक्सप्लोरेशन रोड के बारे में और नेशनल ट्रायल के बारे में एकदम फ्री हो सकते हैं। तो सीनियर त्यू कह रहे होते हैं अरे छोटे बच्चे ऐसे बकवास करना बंद करो। इसी के साथ वो मनीमन कह रहा होता है अगर मैं इस बो का यूज कर सकता तो मैं इस तरीके की अच्छी चीज तुम्हें कभी नहीं देता, ये तो बस तुम्हारी अच्छी किस्मत है कि तुम्हें ये बो मिल गई। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे वो ऑफिसर आता है और कह रहा होता है Report sir, the military uniform यहाँ पर आ चुकी है। तो उसे देखते हुए सीनियर त्यू उस यूनिफॉर्म को लेते हुए लूफेन को देता है और उसे कहता है, लूफेन जल्दी से इस मिलिट्री यूनिफॉर्म को पहन लो, इसके बाद मैं तुम्हें उस चीज के पास दिखाने के लिए लेके जाऊंगा, और अगर हमारे लौटने के बाद भी तुम रूट 78 की तरफ जाने के जिद बनाए रखते हो तो हम कल टीम के साथ रवाना हो जाएंगे। तो लूफेन उस यूनिफॉर्म को लेते हुए कह रहा होता है, चलो चलते हैं सीनियर त्यू, मैं अब और इंतजार नहीं कर सकता हूँ। ये कहते हुए वो उसे पहन लेता है। इसी के साथ दोनों ही आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर हम देखते हैं कि सीनियर त्यू उससे कह रहा होता है, लूफेन एक ड्रैगन राइडर के रूप में तुम ड्रैगन की सवारी क्यों नहीं कर रहे हो? तो लूफेन उससे कह रहा होता है, मेरे ड्रैगन के लेवल इतनी ज्यादा हाई नहीं है। इसी के साथ जियाओ ये की करंटली लेवल 29 है और वो जल्दी ही राइडिंग भी अनलॉक कर देगा। उसकी बात सुनते हुए सीनियर त्यू उससे कह रहे होते हैं, एक बार जब तुम राइडिंग सीख जाओ तो मैं एक एक्सेप्शन बनाऊंगा और तुम्हें ग्रिफिथ स्क्वाड के अंदर रिक्रूट कर लूंगा। ये कहते हुए वो हंसने लगता है। तभी हम देखते हैं कि उनके सामने अचानक से कई सारे आउल डीमंस आते हैं जिनकी लेवल 60 होती है, जो कि उनके ऊपर अटैक कर देते हैं। लेकिन ये देखने के बाद भी सीनियर त्यू एकदम चिल रहते हैं और दारू पीने लगते हैं। जहाँ पर लूफेन उसे देखते हुए कह रहा होता है, सीनियर त्यू प्लीज संभाल के। तो सीनियर त्यू कह रहे होते हैं, जिसे सावधान रहना चाहिए वो तुम हो, मैं नहीं। इसी के साथ वो अपने वेपन को समन करते हैं और बहुत ही इजीली ग्रिफिथ के साथ उन सभी को मारने लगते हैं। जहाँ पे वो कह रहे होते हैं, स्पेशली रोड 78 एक्सप्लोरेशन पर तुम्हारी स्पीड के साथ तुम बहुत ही आगे बढ़ चुके होते। ये कहते हुए वो उन सभी को बहुत ही आसानी से संभाल रहा होता है। जो कि देखते लूफेन मनी मन कहता है, एलाइट ग्रिफिन स्क्वाड के सभी मेंबर्स का लेवल 70 से ऊपर है। हालांकि मैंने एक एक्सकेप्शन बनाने के बारे में मजाक किया था, लेकिन मेरी करंट परफॉर्मेंस के साथ मैं एकदम श्योर हूँ कि मैं सीनियर त्यू को सेटिस्फाइड नहीं कर सकता हूँ। खैर ये कोई स्कूल नहीं है, मुझे इसे सीरियसली लेना होगा। तभी सीनियर त्यू से कह रहे होते, देखो हम आ चुके हैं। तो उसकी बातें सुनते हुए लूफेन आगे देखता है और ये देखते हुए वो बहुत ही ज्यादा हैरान होता है। जहाँ पे वो आगे देखता है कि वहाँ पे एक आँख होती है जो कि बहुत ही ज्यादा लाल होती है। जहाँ पे वो कह रहा होता है कि क्या एक बड़ी सी जाइंट आई। सीनियर त्यू से कह रहा होता है, तुमने बिल्कुल सही कहा, ये एक इनक्रेडिबली ह्यूज डेड बीस्ट है, लेकिन हमें कोई भी आइडिया नहीं है कि आखिर ये एक्चुअली है क्या। जो कि देखते लूफेन मनी मन कह रहा होता है, एक जाइंट आई और इसके आसपास के माउंटेन्स ये आधे ड्रैगन के हेड जैसे दिखते हैं, लेकिन क्या यह सच में एक ड्रैगन है? इसकी बॉडी इतनी ज्यादा बड़ी है कि ग्रिफिन स्क्वाड भी इसे इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकती है। तभी सीनियर त्यू से कह रहे होते हैं, चौंकाने वाली बात है, है ना? पहली बार जब मैं इसके करीब गया था तो मेरा ग्रिफिन किंग भी इससे डर गया था। जहाँ तक इसकी खोज का सवाल है तो इसके बारे में जांच करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होते जा रहा है। जो कि देखते लूफेन इसके बारे में सिस्टम में चेक करता है, लेकिन सिस्टम में इसके बारे में नहीं बता पाता। जहाँ पर ये देखते लूफेन बहुत ही ज्यादा हैरान होता है। वो मन ही मन कहता है कि क्या क्या सिस्टम इसके बारे में नहीं जानता?
अभी सीनियर त्यो कह रहे होते हैं, इस दुनिया में ऐसे बहुत ही कम प्लेसेस है जहाँ पर इंसानों ने कदम रखा है और ऐसे कई सारे अननोन प्लेसेस है जिसे एक्सप्लोर और ग्रिफिन स्क्वाड को लीड करने के लिए मुझ जैसे किसी की जरूरत है। और जब मैंने पहली बार इस चीज को देखा तो ये कुछ ऐसा नहीं लग रहा था। इसी के साथ हमें एक फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हम देखते हैं कि सीनियर थियो और एक्सप्लोरेशन टीम आउल डीमंस के साथ फाइट कर रहे होते हैं, जहाँ पर आउल डीमंस बहुत सारे होते हैं, जहाँ पर सीनियर थियो उन सभी से कह रहा होता है, एडजुटेंट अपनी फॉर्मेशन को फैलाओ। तो ये सुनते हुए वहाँ पे एक पर्सन क्या रहा होता है, sir the resource extraction team अभी भी नीचे है। तो और एक पर्सन क्या रहा होता है, सर आउल डीमंस यहाँ से बच के भाग चुके हैं, क्या हमें उसका पीछा जाना चाहिए? तो ये सुनते हुए सीनियर थियो कहता है, आउल डीमंस का पीछा छोड़ो और पूरी टीम नीचे जाओ और सभी को बचाओ। यहाँ पर हम नीचे देखते हैं जहाँ पे हिमस्खलन हो रहा होता है। वैसे गाइस हिमस्खलन का मतलब पहाड़ों में बर्फ के तूफान को कहते हैं। हम देखते हैं ये जो हिमस्खलन होती है ये काफी ज्यादा बड़ी होती है, जहाँ पर exploration team resource extraction team को बचा रही होती है। लेकिन तभी किसी को कुछ महसूस होता है और इसी के साथ हम देखते हैं कि उसी बर्फ के अंदर से एक आंख ओपन होती है जो कि काफी ज्यादा बड़ी होती है। ये सब याद करते हुए सीनियर थियो कह रहे होते हैं, अभी एक साल बीत चुके हैं लेकिन अभी तक कोई भी एक्सपर्ट्स इसके बारे में ठीक से पता नहीं लगा पाया, लेकिन मैं जानता हूँ कि ये चीज अभी भी जिंदा है। इसने मेरे सामने अपनी आंखों को खोला है और अगर ये एक दिन जाग गया तो क्या हम सचमुच एक नॉर्मल लाइफ जी पाएंगे? तभी वहाँ पर लूफेन कुछ लोगों को देखता है और कह रहा होता है, सीनियर थियो ऐसा लगता है कि ग्रिफिन स्क्वाड के लोग उड़ रहे हैं। उसकी बात सुनते हुए सीनियर थियो कह रहे होते हैं, ग्रिफिन स्क्वाड के लोग वो एक टाइम पर थे लेकिन अब वैसा नहीं है। इसी के साथ हम वहाँ के लोगों को देखते हैं जो कि सिर्फ स्केलेटन होते हैं। इसी के साथ वो जिस ग्रिफिन के ऊपर उड़ रहे हैं वो भी स्केलेटन है और इन्हें फॉलन कॉर्प्स कहा जाता है जिनकी लेवल 65 है। एंड इसी के साथ गाइस ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। माफ करना ये एपिसोड भी थोड़ा सा छोटा था और ऐसा लगता है कि मैं कुछ ज्यादा ही आलसी हो रहा हूँ, लेकिन हाँ मैं कोशिश कर रहा हूँ नई नई चीज़ों को ट्राई करने की। हालांकि मैंने एक वीडियो डाला उसमें ज़्यादा सपोर्ट नहीं आया, लेकिन मैं आगे करता रहूँगा क्योंकि मुझे नई नई चीज़ ट्राई करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।